लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सपाटा नियूज को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकिशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ATM और बैंकों में कैश की कमी क्या फिर जमा होने लगी ब्लैक मनी सरकार का जवाब कह नहीं सकते जी हाँ दोस्तो नमस्कार आपका स्वागत है सपाटा नियूज में देश के अलग-अलग हिस्से में ATM और बैंकों में नगदी की कमी को सरकार ने अचानक बढ़ी मांग का नतीजा बताया है सरकार ने कहा है कि इन जगों पर कमी को तेजी से पूरा करने के लिए कदम उठाये जा रहे हैं वित्र मंत्री आरुन जेटली ने कहा कि बैंकों के पास पर्याप नगदी है और सरकार इस्थिती की समिक्षा कर रही है बिहार, उत्तर प्रदेश, गुजरात और महाराश जैसे राजियों में कैश की किल्लत अचानक बढ़ गई है क्या ये नोट बंदी पार्ट्टू है? सरकार का जवाब है कह नहीं सकते आर्थिक मामलों के सचिव स.C. गर्ग ने मंगलवार को बकाइदा प्रेस कॉंफरेंस की और सरकार के पास नगदी की कमी वाली खबरों का खणन किया स.C. गर्ग ने कहा कि सरकार पांच सो के नोट की छपाई पांच गुना बढ़ा रही है जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना पांच गुना बढ़ा रही है उन्होंने बताया कि मौजूदा वक्त में हर दिन जितने पांच सो के जितने नोट छापे जा रहे हैं उनकी कुल कीमत पांच सो करोण है जिसे पांच गुना बढ़ा कर पच्चिस सो करोण रुपए प्रति दिन किया जाएगा सचिव S.C. गर्ग ने यह भी बताया कि पिछले कुछ महिनों से दो हजार रुपए के नए नोट की सप्लाई बंद है इसके पीछे उन्होंने यह तरक दिया कि छे लाख रुपए से ज्यादा के मूल लिके दो हजार के नोट पहले से ही चलन में है और यह पर्याप्त है आगे उन्होंने ये भी बताया कि 2000 के नोट बैंकों में जमा होना कम हो गए हैं और लोग उन्हें अपने पास रख रहे हैं लेकिन जब उनसे पूछा गया कि क्या 2000 के नोट कम होने और नगदी का संकट होने के पीछे ये भी कारण हो सकता है कि लोग फिर से नगदिक के रूप में काला धन जमा कर रहे हैं तो उन्होंने इसका जवाब नहीं में दिया इस सवाल पर उन्होंने जवाब दिया कि वा इस पर कुछ नहीं कह सकते कि सरकार उचित कदम उठा रही है और जो नोट की किल्लत है वो जल्दी दूर होगी इसी तरह की खबरों के साथ बने रहने के लिए सपाटर ने उसको लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना बिल्कुल न वोले धन्यवाद प्रेम्स